नमस्ते छात्रों, YouTube channel IndiaOldDays में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में उत्तरवैदिक काल का प्रारंभ कब हुआ था इसके बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो ऋग्वैदिक काल के बारे में, उत्तरवैदिक काल के बारे में हम पहले भी काफ़ी कुछ पढ़ चुके हैं, तो ये संक्षिप्त सा वीडियो है, इसको देखिएगा, आपको एक आधा क्वेश्चन अवश्य ही इसमें से एग्जाम में मिलेगा। ठीक है, तो देखिएगा जो वैदिक काल है उसको पढ़ने के लिए वैदिक काल को दो भागों में बांटा गया है, ऋग्वैदिक काल और उत्तरवैदिक काल। तो जो ऋग्वैदिक काल है वह है हमने पूरा पढ़ लिया है, और ऋग्वैदिक काल का जो प्रारंभ है वह है 1500 से 1000 ईसा पूर्व तक था, तथा उत्तरवैदिक काल है 1000 ईसा पूर्व से लेकर 600 ईसा पूर्व तक ये है काल चला था। ठीक है, तो इन दो भागों में डिवाइड करके अपन वैदिक काल को पूरा पढ़ते हैं, समझते हैं। ठीक है, तो चलिए पढ़ते हैं उत्तरवैदिक काल का प्रारंभ कब हुआ। उत्तरवैदिक काल का समय 1000 ईसा पूर्व से लेकर 600 ईसा पूर्व तक था। ऋग्वैदिक काल के बाद के समय को उत्तरवैदिक काल के नाम से जाना जाता है। उत्तरवैदिक काल में यजुर्वेद, सामवेद, अथर्ववेद की संहिताओं, ब्राह्मण ग्रंथों, आरण्यक एवं उपनिषद ग्रंथों की रचना हुई। इस युग में आर्य संस्कृति का प्रमुख एवं नवीन केंद्र कुरुक्षेत्र बन गया था। गंगा यमुना का तटवर्ती मध्य देश अब विशिष्ट हो गया था। पूर्व में कौशल, काशी और विदेह इस युग में आर्यों के नवीन केंद्र बन गए थे और ऋग्वैदिक काल में आर्यों का स्थान सप्त सिंधु प्रदेश था। ठीक है, इस काल में यज्ञ तत्कालीन संस्कृति का मूल आधार था। इस काल में प्रजापति अर्थात सृष्टि के निर्माता को सर्वोच्च स्थान प्राप्त हो गया था। पशुओं के देवता रुद्र इस काल में महत्वपूर्ण देवता बन गए थे। ये शिव के रूप में पूजे जाते थे। विष्णु को संरक्षक के रूप में पूजा जाता था। पूषण शूद्रों के देवता के रूप में जाने जाते थे। उत्तरवैदिक काल में पशुपालन आर्यों की अर्थव्यवस्था के मुख्य आधारों में से एक साधन था। इस काल में सीसा, टिन, चांदी, सोना, तांबा तथा लोहा का प्रचलन हो गया था तथा उद्योगों का अधिक से अधिक विकास उत्तरवैदिक काल में ही हुआ था। उत्तरवैदिक काल में व्यापार मुख्यतः विनिमय प्रणाली पर ही आधारित था, किंतु ऋग्वैदिक काल के समय गाय विनिमय का साधन थी। इस युग में मुद्रा का सतमान, मुद्रा को सतमान कहा जाता था। चित्रित धूसर भांड इस युग की सबसे विशेष विशेषता थी। तो उत्तरवैदिक काल की सबसे महत्वपूर्ण अर्थात सबसे विशेष जो विशेषता थी वह क्या थी? चित्रित धूसर भांड।
इस काल में समाज चार वर्णों ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र में बंटा हुआ था। विशेष बात यह थी कि ब्राह्मण, क्षत्रिय तथा वैश्य का उपनयन संस्कार होता था, परंतु शूद्रों का उपनयन संस्कार नहीं होता था। इस काल में जाति परिवर्तन भी नहीं होता था। वर्णों का आधार कर्म पर न होकर जन्म पर हो गया था। शक्तिशाली राजतंत्रों का उदय ही उत्तरवैदिक काल की महत्वपूर्ण विशेषता थी। ऐतरेय ब्राह्मण में साम्राज्य, भोज्य, स्वराज्य, पारमेष्ठ्य, राज्य, महाराज्य, आधिपत्य व सार्वभौम आदि राज्यों का उल्लेख है। राज्यों के शासक साम्राज्य की स्थापना करने के बाद अश्वमेघ, राजसूय, वाजपेयी एवं अग्निष्टोम यज्ञ कराते थे। प्रशासनिक व्यवस्था की सुविधा के लिए राज्य में अनेक नवीन विभागों की रचना की गई। राजा मंत्रियों की सहायता से समस्त राज्य में प्रशासन करता था। इन मंत्रियों को रत्निन कहा जाता था। तो रत्निन किसे कहा जाता था? जो राजा अपने मंत्रियों की सहायता से समस्त राज्य में प्रशासन, राजा एवं मंत्रियों की सहायता से समस्त राज्य में प्रशासन करता था और जो मंत्री सहायक होते थे राजा के लिए, उनको ही रत्निन कहा जाता था। उत्तरवैदिक काल में न्याय व्यवस्था का सर्वोच्च अधिकारी राजा होता था तथा उसकी सहायता के लिए अन्य अधिकारी भी होते थे। इस काल में न्यायाधीश को स्थपति कहा जाता था। ग्राम स्तर पर गठित मामलों तथा अपराधों में ग्राम्य वाद्यन नामक अधिकारी ही अंतिम निर्णय लेता था। ठीक है, तो देखिएगा फ्रेंड्स, इस वीडियो में हमने उत्तरवैदिक काल के बारे में महत्वपूर्ण जानकारी पढ़ी और आगे भी आपको इसी प्रकार से हम वीडियो दिखाते रहेंगे जो एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है। ठीक है, तो इसी प्रकार से बने रहें YouTube channel IndiaOldDays पे।